हेलो डियर इस्टुजेंट वेलकम टू माईज सेलेक्टो लर्निंग अड़ा तो प्यारे बच्चों आज यहां पर हम बात करने वाले हैं साइंस साइंस में एक बहुत ही मज़ेदार टॉपिक जो आपके लिए यहां पर है मोसन मोसन क्या होता है इन सभी चीज़ों पर हम बात करेंगे तो यहां पर जो मोसन है सबसे ज़्यादा इंपोर्टन्ट है ठीक है और इसमें हम बात करेंगे भाई मोसन क्या होता है मोसन के अंदर मेकेनिक्स क्या होती है मेकेनिक्स को हम कैसे डील करेंगे इसके कितने category होते हैं इसको divide किया जाता है kinematics और dynamics में हम इसमें आगे देखने वाले हैं भाई बहुत ज़्यादा आज का जो topic है बहुत ही ज़्यादा interesting है जो आपको पूरी तरह से यह full animation के साथ समझाया जाएगा जो भी चीज़े हैं यहाँ पर तो चलिए बिना किसी देरी क कि start करते हैं अपना यह topic तो आप हमारे साथ तयार है ना चलिए बात करते हैं आगे next topic पर क्या होता है motion तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो object है ना move कर रहा है यह कैसे move कर रहा है ठीक है देखो क्या होता है कि जब कोई एक object है ठीक है जब object के respect में जब object के respect में किसी दूसरे object का है ना किसी दूसरे object की position में क्या होता है position हो या orientation हो time के recording अगर changes होते हैं क्या होते हैं changes होते हैं जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं चेंज विद टाइम आफ दा फूजीशन और ओरिंटीशन ऑफ दा बोटी उसी को क्या कहते है ताइम के गॉडिंग अगर एक ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में किसी दूतरे ऑब्जेक्ट के पोजीशन में क्या हो रहा है चेंज हो रहे हैं है ना तो वही आपका मोसन है चलिए आगे देखते हैं What is mechanics ठीक है? Mechanics क्या होता है तो देखो बहुत ही आसान है अगर हम अगर हम ओप्चेक्ट के motion के बारे में उसके behavior के बारे में बात करना चाहें आपसे ठीक है? वही आपका क्या होता है? Mechanics होता है क्या होता है? mechanics यहां पर आप देख रहे हैं ना लिखा हुआ है which deal with the behavior of the moving of object is known as mechanics अरे भाई यह motion हो रहा है तो कैसे हो रहा है इसके अंदर क्या हो रहा होगा है ना यह कैसे set कि होगे होंगे है ना तो इनके सारे cause और motion है ना हो रहा है तो ऐसे हो रहा है और क्यों हो है कि इसका पूरा कारण है नहां को समझने के लिए हम मैकेनिकश के बारे में करते हैं और उसको लॉक्त कर रही है कर रहा है तो कर रही है उसके नहां पोच्छुं क्यों कर रही है बस मैं जानता हूं चल रही यहां पर आएगी दस सिकण में वहां पर पहुंचेगी, लेकिन मÏ बात ऐसा ना करूं, भई, ये बात prohibit यह ना करूं, कैसे आया होगा, उसके अंदर कैसे चेंज hurt होए होगे, हैना, उसका acceleration कैसे बना होगा, अगर उसके कौझ को है। हम discuss ना करें, बस उसके time को तो बात करें, time की बात करें, velocity की बात करें, किसी particular time पर, ठीक है, तो हम उसे क्या कहेंगे, काइना मेडिक्स कहेंगे, यह एक आदमी है, बाइक से जा रहा है, यहां की spring है, है ना, यह कुछ motion कर रहे है, तो अगर मैं बोलू भाई, यह कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्यों का अगर कारण यहां पर ना बात किया जाए, तो यह आपका क्या होगा, कहना मेडिक्स होगा, ठीक है, अब हम बात करते हैं, dynamics की, तो dynamics कहता है, सर, हम तो पहले cause को ढूड़ेंगे, ठीक है, देखो, एक आप अभी देखो, एक block आके गिरता है, कैसे गिर गया है उसे में, अगल बगल क्यों नहीं गिरा, अगर इन सभी cause को, अगर हम find out करें, तो आपका यह किस में आ जाएगा, dynamics में आ जाएगा, तो प्यारे बच्चों, आपको सायद यह समझ में आ रहा होगा, पूरी तरह से, तो आएगे और कुछ interesting point पर बात करते हैं, motion, motion क्या होता है, देखो, अगर एक object के respect में, कोई दूतरे object के position में क्या हो रहा है, changes हो रहा है, क्या हो रहा है, changes हो रहा है, ठीक है, और किसी given time में, तो उसी को हम क्या कहते है, motion कहते है, जब आप अभी बैठे हो, बगल में अगर आपके भीया से या मम्मी से पापा से पूछ ले जाए आप क्या कर रहे हो तो आप रेस्ट पर हो ना तो चल रहे हो बसके बैठे हो मुबाइल देख रहे हो ठीक है लेकिन अगर कोई मोन पे बैठा हो कहां पे बैठा हो मोन पे हो उससे पूछ हूँ मैं तुम क्या कर रहे हो वो कहगा सर ये अर्थ रोटेट कर रही है तो ये आदमी भी रोटेट कर रहा होगा यानि कि उसके कॉर्डिंग आप मोसन कर रहे हो जब कि आपके साथ में जो लोग हैं वो कह रहे हैं रेस्ट पर है तो देखो अवकुल मिलाके यहाँ पे फ्रेम की बात होती है जब हम फ्रेम को डिसाइड कर देते हैं इसके रिस्पेक्ट में हम बात करेंगे तब ही हम किसी भी आपजेक्ट के मौसन को हम डिसाइड कर सकते हैं बता सकते हैं उसके बारे में तब तक नहीं बता सकते हैं जब तक हम frame set नहीं करेंगे आपके मम्मी पापा यहां पे या भाईया आपके क्या थे एक frame ही थे ठीक है और या मून की बात करूँ वहां पे जो object दा एक frame ही था है ना जब तक frame मानेंगे नहीं तब तक हम motion को describe नहीं कर सकते हैं आईए बात करते हैं next point पर अब motion के अंदर एक point आता है rest क्या होता है rest है एक बालक आया बंदूक लेकर के बोला हाथ ओपर कर लो खड़े हो जाओ हिलना मत तो आप यहां पर observe करें उस बालक और इस लड़की के बीच में position में कोई ज़्यादा changes नहीं हो रहे हैं ठीक है time के recording अगर दो body है ना या दो से ज़्यादा के बीच में अगर अगर position का क्या ना हो change ना हो ठीक है तो उस condition को हम क्या कहते हैं rest ध्यान रखना है यहां पर frame तो बनाना ही पड़ेगा यहां पर यह जो बालक है ना एक frame ही तो है इससे तुम्हें पूछ रहा हूँ बता यह लड़की खड़ी होई की नहीं होई बोला सर बंदुक दे के खड़ी होगई हाथ उपर कर दिया है ठीक है और इसके और हमारे बीच में कोई भी position का change नहीं हो रहा है जो बहुत ही जादा देखो कितनी कमाल की बात है एक बालक एक लड़की को हाथ को उपर करा दिया है ठीक है तो यहां पर आप ध्यान रखेंगे अगर position की बीच में है ना कोई भी changes ना हो with respect to time ठीक है तो हम उसको क्या कहेंगे rest क्या कहेंगे rest तो आईए प्यारे बच्शों आगे एक नय और point पर देखते हैं ध्यान देते हैं types of motion यह कितने type के होते हैं तो दीखिए meanly आपके этот रूट्अरी कि होते हैं translatory motion rotatory motion और imošOn और वाइबरेडरी मोस innovation तो यहां पर हम हरेके part पर बात करेंगे translatory motion क्या होता है Rotatory Motion क्या होता है और Vibratory Motion क्या होता है तो चलिए बात करते हैं Translatory तो देखे ट्रांसलेटरी Motion क्या है कि अगर कोई Particle ठीक है अगर कोई Particle इस तरह से Move कर रहा है एक Point से Another Point तग ठीक है और उसका Path दो टाइब का हो सकता है या तो Linear हो सकता है या तो Curved Path हो सकता है ठीक है या तो Linear हो सकता है या तो Curved हो सकता है तो ध्यान रखना ऐसे Motion को हम क्या कहते हैं Translatory Motion कहते हैं जैसे आप Cycle चलाते हो क्या करते हो Cycle चलाते हो सीधा जाते हो तो आप एक Estrid Line पर जा रहे हो ठीक है, वगर आपके पास एक car है car को किसी एक mode पर मुडाते हो ठीक है, curve path पर है तो वो आपका curve path है तो इस type के, दीखें, यहाँ पर दो type के motion मुझे समझ में आ रहे हैं एक straight line है और एक आपका curve path है, क्या है curve path, तो इनको भी दो type से divide गया गया पहला आपका है, rectilinear motion rectilinear motion क्या होता है कहता है कि सर, अगर कोई object है सीधा जाना चाहिए, मुझे नहीं मरलब है बस जाए तो सीधा जाए तो ऐसे motion को हम क्या कहते है rectilinear motion कहते है आप यहाँ पर देखो, A से B जाना है वो कहरा, जाने दो इसे सीधा जाने दो, अगर मुड़ गया तो यह linear motion नहीं है यह एक ball है सीधा जा रहा है भई, ठीक है उसके पास कोई दूतरा चारा भी नहीं है ठीक है, तो ऐसे motion को हम क्या कहते है, rectilinear motion कहते है, और हमारे प्यारे बच्चों, बात करते हैं एक और motion की, जिसे हम क्या कहते है curve linear motion यह तो बहुत ही आसान है आपको समझ में आ गया होगा अगर कोई object, ठीक है curve path पर curve path पर क्या करती है, motion करती है along curve path इस काड़ क्या, curve linear motion तो dear student यहां तक I hope आपको समझ में आया होगा अगर आपको समझ में आया है तो आप जरूर comment करके मुझे बताएं और क्या चीज जिसमें आपको समझ में नहीं आया जरूर उस चीज को है ना comment में जरूर आप लिखें जिससे मैं आपको और अच्छे से बता सकूँ चलिए, मिलते हैं आपसे next नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे आपसे बहुत ही जल्द तब तक के लिए थैंक्यू